नमस्कार आप देख रहे हैं प्रयाग एक्सपरसियों इस वक्ति की खबर राजस्थान के जोदपूर से ब्रिगुवन्शी जोसी समाज की एक बैठव जोदपूर के जोतिशाचारे हिमंत भारगाओ के सानिदि में आयोजित की गई जिसमें धन 13, 29 अक्टूबर वा दिपावली 31 अक्टूबर को ही मनाने का निर्ण लिया गया है एमंत भारगाओ ने बताया कि दैवग्य काशिनात भटाचारे ने प्रशिद ग्रंथ स्रीग्र बोधव इसकंद पुराण के द्वितेभाग वैश्नोखंड के कार्तिक महामातिय के दसवी अध्याय की श्लोक 11 में भगवान ब्रह्मा जी ने इस पस्ट बोला है जिसके बारे में बताया दिपोट्साय के समय यदि प्रतिपदा दिख जाये तो उस दोसे तितिको रजस्वला की भाति त्याग कर देना चाहिए ग्रंथ अनुसार वा विद्वान अनुसार 31 अक्टूबर को ही दिपावली मनाना आतिशूब है ग्रंथ के अनुसार धंतेरस्या कुबेर पूजन 29 अक्टूबर को ही माना जायेगा प्रयाग अक्सप्रस ने उसके लिए राजस्थान के जोदपूर से समवादा ता प्रकास जोशी की रिपोल्ट आज के दिन बटाचारिय के प्रस्चित घ्रंत शिग्र प्रोध में वा इसकंद पुरान के दित्ती अध्याई वेश्न उखंड के कार्थिक माम मात्य के दस्वे अध्याई में दिपावली के बारे में 11 सलोग में श्री बर्माजे ने इस्पष्ठ का है कि साथ में स्वर पक्ष्य पंचांग अनुसार भी खाफी तीर्थ अनुसार कासी के विद्वानों द्वारा 31 सक्टुमर को दिपावली मनाना स्रेश्कर बताया गया है और इन गरंतों के अनुसार भी दिपावली मनाना प्रतिपद दर्शिते यदि साथ इर्थी वी बुद्देश्ट है जाया यथा नारी रज सवला यानि कि अमाउश्य और एकम दोनों अगर साथ आते हैं तो उस तीर्थी को त्याग नहीं सरेश्कर है वो रुखास कर दिपावली के समय में तो हम समस्त भर्गुवंशी ब् हो और एकम के दिन पर्थी पता के दिन दिपावली मनाते हैं तो घर में धन धानिये की सती होने की संभावनाएं परबल होती है अतेव सभी 31 अक्टुम्बर को ही दिपावली हर्सव उल्लास के साथ मनाएं क्योंकि दिपावली पूजन हमेश्ण से वर्सव और सिंग लगन जो महत्मुन माने जाते हैं वो दोनों अमावश्या के दिन ही माने गए हैं और हमावश्या में इस बार हमावश्यक वर्सव लगन में आ रहा है साथ को और सिंग लगन भी साथ को आ इसाथ का आप gång को आप 21 अक्टुम्बर को आप सभी दिपावली मनाएं जै स्वीकृन When received